तारीख 24 जनवरी 2023। हम सबके लिए हर रोज की तरह सामान्य दिन था, पर इस दिन दुनिया के बहुत से लोग हैरान थे, परेशान थे और शेयर मार्केट की दुनिया में जैसे भूचाल आ गया था। कारण था adani group के शेयर में तेजी से आती गिरावट, और गिरावट इतनी भयानक थी कि adani group को 4 लाख करोड़ से अधिक का नुकसान हो गया, जो अभी भी बढ़ता चला जा रहा है। शेयर मार्केट में आया ये भूकंप इतना तेज था कि gautam adani दुनिया के सबसे अमीर आदमी की लिस्ट में चौथे स्थान से सातवें स्थान पर आ गए। नमस्कार दोस्तों, मैं अमरजीत सिंह आपका DuniyaDari के इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आखिर ये सब हुआ क्यों, आइए जानते हैं कुछ मुख्य कारण। लेकिन इससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसी ही जानकारी मिलती रहे। Hindenburg नाम की कंपनी की एक रिपोर्ट सामने आई adani group को लेके, जिसमें उन्होंने 88 गंभीर आरोप adani group पे लगाए थे, जिसके बाद तो शेयर मार्केट का बैल धड़ाम से मुंह के बल जमीन पर गिर पड़ा। अमेरिका की ये कंपनी जिसे 2017 में बनाया गया था, इस कंपनी को बनाने के पीछे मुख्य उद्देश्य था कि फाइनेंस की दुनिया में मैनमेड डिजास्टर का पता लगाना। इस कंपनी के फाउंडर अमेरिका यूनिवर्सिटी से इंटरनेशनल बिजनेस में ग्रेजुएट हैं और पास्ट में उन्होंने इजरायल में एम्बुलेंस ड्राइवर के रूप में काम भी किया है। Hindenburg का कहना है कि adani group गलत तरीके से देश का पैसा देश के बाहर ले जाती है और फिर वापस अपने लोगों के माध्यम से अपनी ही कंपनी में विदेशी निवेश बताकर निवेश कराती है। adani group अपने कंपनी के बैलेंस शीट को बढ़ा चढ़ाकर दिखाती है, जो वास्तव में उतना बड़ा नहीं होता है। और ये सब इसलिए किया जाता है ताकि adani group के कंपनीज का जो शेयर है वो मार्केट में, यानी कि शेयर मार्केट में बढ़ता जाए। और बहुत ही छोटी से ऑडिट फर्म से अपना ऑडिट कराती हैं, जिसमें केवल 4 सीए हैं और जिनमें से 3 सीए की उम्र 28 साल से भी कम है और 11 एम्प्लॉइज हैं। adani group के खातों में बड़ी गड़बड़ी है, जिसमें अकाउंटिंग ठीक तरीके से नहीं की गई और यही कारण है कि 8 साल में 4 सीएफओ ने इस्तीफा दे दिया। इन सब पर adani group का कहना है कि इन आरोपों में कोई सच्चाई नहीं है, ना ही कोई रिसर्च की गई है। बस कंपनी और कंपनी से जुड़े लोगों के नामों को खराब करने के लिए ये रिपोर्ट बनाई गई है। आगे कहते हैं कि कंपनी 27 जनवरी से मार्केट में एफपीओ के रूप में इन्वेस्टरों से 20,000 करोड़ रुपए इकट्ठा करने वाली थी। बस ऐसी चीज में बाधा उत्पन्न करने के लिए और कंपनी के रेपुटेशन को डैमेज करने के लिए ये रिपोर्ट तैयार की गई। adani group ने इस पर कानूनी कार्रवाई करने की तैयारी कर ली है। तो यही Hindenburg का कहना है कि वो चाहते हैं कि adani group अमेरिका में आके उन पर कानूनी कार्रवाई करे। सच्चाई कुछ भी हो, पर adani group को इससे काफी घाटा हुआ है और ये घाटा अभी थोड़े दिन तक रुकने का नाम तो लेता हुआ नहीं दिख रहा है। वैसे मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में जानकारी के साथ, तब तक के लिए अलविदा और कमेंट के माध्यम से बताएं कि इस पर आपका क्या कहना है।